हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बनाना सीखेंगे sabudana और आलू के इतने सुंदर दिखने वाले papad. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये papad बनाने में थोड़े से अलग तरीके से बनते हैं, लेकिन बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी बना सकता है। और बनाने के बाद जब आप इसे फ्राई करोगे तो अपने साइज़ के जस्ट डबल हो जाते हैं। खाने में बहुत ही कुरकुरे होते हैं और बनाने में बहुत ही आसान। तो चलिए शुरू करते हैं और बनाना सीखते हैं। यहाँ पर हमने लेना है आधा कप के जितना sabudana. साबूदाने को भिगोने विगोने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस उसे सीधा मिक्सी में डालें और उसका फ़ाइन पाउडर बना लें। तो यहाँ पे मैंने इसे पीस लिया है। पीसने के बाद इसे पकाना बहुत ही आसान हो जाता है, आपको ज़्यादा देर तक पकाने में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो इसे पीस के आप एक बर्तन में निकाल लें और इसमें थोड़े से एक से दो चम्मच के जितना साबुत साबूदाने ऐसे और डाल दें। papad बनने के बाद जब बीच बीच में ऐसे साबूदाने दिखते हैं तो वो भी बड़े सुंदर लगते हैं। यहाँ पे मैंने दो छोटे आकार के आलू लिया है, जिसको छील लिया है और पानी में छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। पानी से एक से दो बार धोने के बाद इसे मिक्सी में डाल दें, सेम मिक्सी में। साथ ही में थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद इसका भी आपको स्मूथ प्यूरी बना लेना है। मैंने दो छोटे आकार के आलू लिए थे, तो ये टोटल पीसने के बाद एक कटोरी के जितना निकला। अगर आपका ज़्यादा निकल रहा है तो आपको उस हिसाब से पानी भी ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो एक कटोरी ये आलू का प्यूरे है। साथ में इसमें हम डालेंगे एक कटोरी के हिसाब से छः कटोरी के जितना सादा पानी, नॉर्मल वाला। तो यहाँ पे छः कटोरी के जितना मैं पानी डाल रही हूँ, उसी कटोरी से नाप के। पानी की मात्रा इसमें नापना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एक कटोरी आलू की प्यूरी है तो आपको इसमें छः कटोरी के जितना पानी डालना पड़ेगा। उधर हमारा आधा कटोरी के जितना पिसा हुआ sabudana भी है। अगर आप मान लो ज़्यादा बना रहे हो तो आप देख लीजिए, क्वांटिटी डबल कर लीजिए। अब धीरे धीरे पानी को चलाते हुए आपको इस तरीके से sabudana पाउडर डालना है ताकि इसके लम्ब्स नहीं बने। थोड़ी देर में आप देखोगे कि ये जो मिक्सचर है ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। आप इसे लगातार चलाते रहें, छोड़ के नहीं जाएं, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। इस रेसिपी में ना आपको papad बेलने हैं ना मशीन यूज़ करना है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन papad बहुत सुंदर ट्रांसपेरेंट से बनते हैं। तो आज मैं वही सिखा रही हूँ। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो दोस्तों फटाफट इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, ताकि आप ही जैसे और दोस्तों तक इस तरीके की आसान सी रेसिपीज़ पहुँचे। तो ये देखिए, धीरे धीरे आपको इसमें sabudana और आलू दोनों ही गाढ़े होते हुए दिख रहे हैं। थोड़ी देर के बाद ये मिक्सचर पूरी तरीके से एक जैसे जेल जैसा टेक्सचर होता है वैसा हो जाएगा। बस इसे आप लगातार चलाते रहें। ये मिक्सचर पकाते हुए मुझे पंद्रह मिनट हो चुके हैं अभी तक दोस्तों, मीडियम फ्लेम पे। मैं आपको आगे बताऊंगी कि कितनी देर और पकाना है। वैसे तो बहुत फटाफट वाली रेसिपी है, आपने देखा जैसे नॉर्मल साबूदाने को जब हम भिगो के पकाते हैं तो ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन जब इस तरीके से पीस के पकाते हैं तो बड़ी जल्दी पक जाते हैं। ये देखिए धीरे धीरे ये बहुत जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो रहा है।
तो पंद्रह मिनट के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। और जो हमने आलू पीस के डाले थे बिल्कुल भी काले नहीं पड़े। बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब kacche aalu आप काट रहे हो तो आप उसको पानी में ही काट के डालें और उसको दो से तीन बार धोने के बाद kacche aalu को तब आपको मिक्सी में डाल के पीसना है। ये देखिए बीस मिनट के बाद ये इतना गाढ़ा हो चुका है। तो बस यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ फ्लेवर के लिए, जैसे कि मैं ज़ीरा और नमक ही डाल रही हूँ बस। बाकी आपकी मर्ज़ी, आप अपना मन चाहा कोई सा भी फ्लेवर इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे आप लाल मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं या फिर कुटी हुई काली मिर्च डाल सकते हैं, अजवाइन डाल सकते हैं, धनिया पत्ते डाल सकते हैं, बट धनिया पत्ते काले हो जाते हैं तो मैं डालती नहीं हूँ। तो यहाँ पे मैंने रेगुलर सॉल्ट डाल दिया एक बड़े चम्मच के जितना। मैं थोड़ा सा इसमें नमक पसंद करती हूँ, बाकी आप नमक अपने स्वाद अनुसार डालें। ये देखिए जो हमने साबुत इसमें sabudana यूज़ किया है उसके भी पर्ल्स बीच बीच में आ रहे हैं, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ज़ीरा। तो ज़ीरा मैंने एक छोटा चम्मच के जितना लिया है, उससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। ज़ीरा हमेशा मैं जब मिक्सचर पक जाता है उसके बाद डालती हूँ, नहीं तो पूरा का पूरा मिक्सचर आपका पीला हो जाएगा जब वो रंग छोड़ता है। तो इसीलिए मैं पकने के बाद ही डालती हूँ, गैस की फ्लेम जब बंद होती है तब। तो ये थोड़ा सा ठंडा हो भी चुका है, एकदम कम्प्लीटली ठंडा नहीं करेंगे सब। चल, चलिए डालने की तैयारी करते हैं। हमने इसे एग्जैक्टली 25 मिनट के लिए पकाया है मीडियम हाई फ्लेम पे। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। ज़ीरा डालने के बाद आपको नहीं पकाना है, नहीं तो वापस से मैं बोल रही हूँ कि ये पीला हो जाएगा पूरा का पूरा मिक्सचर, जैसा ट्रांसपेरेंट आपको चाहिए वैसा बनेगा नहीं। अब आप चाहे तो इसे पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। आपको छः से सात दिन लगेंगे मैं भी इसे सुखाने में, बट मैं इसे धूप में सुखा रही हूँ, आराम से दो से तीन दिन में सूख जाएगा। इस तरीके से एक साफ़ चूड़ी ले ली है मैंने। कांच की चूड़ी ना इस्तेमाल करें, जिसमें थोड़ा सा मेटल लगा हो वो इस्तेमाल करें, क्योंकि गर्म मिक्सचर है, मे बी कांच टूट सकता है, तो इस वजह से मैंने ऐसी चूड़ी का इस्तेमाल किया है। इसे बीच में डालें। अगर आपके पास इन केस मेटल वाली चूड़ी नहीं है तो आप कांच से भी बना सकते हैं, वैसे एक साफ़ चूड़ी से। बस जो मिक्सचर है हमारा उसको थोड़ा सा आप और ठंडा कर लें। ऐसे आप करोगे तो आपके सेम साइज़ के सारे के सारे papad बनेंगे। इसे हम धूप में रख देंगे कम्प्लीटली सूखने के लिए। दो से तीन दिन में बड़े आराम से सूख जाएगा। तो सेम वे में मैंने सारे के सारे papad बना के तैयार कर लिए हैं। जितना मिक्सचर मैंने बनाया था उसमें टोटल सौ के ऊपर papad बने थे, करीबन 120-130 papad के जितना बना था। मैं आपको दिखा भी दे रही हूँ, ऐसा नहीं कि सिर्फ बोल रही हूँ। तो ये सारे papad उसी चीज़ से बने हैं, आधा कटोरी sabudana और दो आलू से। ये देखिए सारे एक जैसे बने हैं। मैंने एक पॉलीथीन शीट पे डाला है ताकि बाद में निकालने में आसानी हो। आपको घी तेल कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, सूखने के बाद बड़े आराम से अपने आप ही निकल आएंगे। तो कम्प्लीटली सूखने के बाद ये कुछ ऐसे दिखेंगे तीन से चार दिन के बाद। अब इसे मैं आपको तल के दिखाती हूँ कि किस तरीके से ये फूलेंगे।
देखने में लग रहे हैं ना कितने सुंदर। तो चलिए इसको तल के देखते हैं। और सारे हमारे सेम साइज़ के बने हैं क्योंकि हमने चूड़ी से डाला था। तो यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, एक एक करके डाल के फ्राई कर लेंगे गर्म तेल में। ये देखिए अपने साइज़ के जस्ट डबल हो रहे हैं तुरंत ही। दोस्तों इसी तरीके के और भी बहुत सारे पापड़ की रेसिपीज़ मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी शेयर करके रखी हैं। बहुत ही अमेजिंग रेसिपीज़ है वो भी आप जाके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। आपको जैसा भी पापड़ पसंद है, चाहे आलू का, चावल का, अपलम पापड़, कोई सा भी पापड़, आपको सारी रेसिपीज़ वहाँ पे मिलेंगी। आप जाके वो रेसिपीज़ भी चेक करें, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी हैं वो भी। ये देखिए तलने के बाद एकदम डबल हो रहे हैं प्रॉपर अपने साइज़ के। तो I am sure आप सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। तो दोस्तों देर किस बात की है, फटाफट इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होगा उसे भी याद से दबा दीजिएगा। उससे क्या होता है ना कि जब भी मैं कोई नए वीडियोस अपलोड करूँगी उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस नहीं होंगे। आपको हमेशा एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि एक नया वीडियो अपलोड हुआ है इस चैनल पर, चलिए देख लें। ये देखिए बहुत ही अमेजिंग से पापड़ हैं। आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में सालों साल रख सकते हैं, ख़राब नहीं होंगे। जब भी आपको खाने का मन हो निकालिए, तलिए और खा लीजिए। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें कि ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ नए दिन आप सभी के साथ। तब तक के लिए take care, bye, enjoy this recipe.